नमस्कार हमारे प्यारे सभी साथियों को। दोस्तों Beltron data entry operator class day 40 में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज का क्लास काफी इंपॉर्टेंट होने जा रहा है क्योंकि दोस्तों आज के क्लास में हम लोग IP address के क्लासेस के बारे में पढ़ने वाले हैं और IP address के क्लासेस के बारे में मैंने काफी प्रश्न जो है अपने टेलीग्राम ग्रुप में क्यूज के माध्यम से पूछा हूं। लगभग आंसर गलत आता है। रीजन क्या होता है दोस्तों कि IP address जो होता है जिसे मैं आपको दे दिया जाएगा 125.00, ठीक है, पॉइंट जीरो पॉइंट जीरो टू, ठीक है, वन टू सेवन, ठीक है, point eight two five two five, इस तरह करके कुछ आपको दे देगा। अब आपसे पूछा जाता है कि यह IP address किस क्लास का है, ए का है, बी का है, सी का है, डी का है, ई का है। तो लोग कंफ्यूज करते हैं कि ये पॉइंट पॉइंट में कैसे पता करेंगे और बहुत सारा कंफ्यूजन दोस्तों रहता है। और इस टाइप का प्रश्न 2019 के एग्जाम में कई जो है शिफ्ट में पूछा गया है, बहुत सारे शिफ्ट में घुमा घुमा के पूछा गया है क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है। तो दोस्तों आज के सेशन में हम लोग IP address के बारे में जो कंफ्यूजन है वो हम लोग दूर करने का प्रयास करेंगे। तो चलिए दोस्तों बिना समय बर्बाद के हम लोग आगे बढ़ते हैं। और दोस्तों अगर आप अभी तक इस नोट्स को परचेस नहीं किया और नोट्स को परचेस करना चाहते हैं तो बिना समय बर्बाद किए अभी के अभी आप W W W dot helping Gaurav dot com के वेबसाइट पर चले जाइए। वहां पे आपको Beltron deo notes buy now का ऑप्शन दिखेगा, उस पर आप लोग जो है क्लिक करेंगे। आपके सामने एक फॉर्म ओपन हो जाएगा, ऊपर में आपको क्यूआर कोड दिखेगा, क्यूआर कोड को स्कैन करना है और याद रहे गूगल पे से, हाँ दोस्तों गूगल पे से आपको फोर हंड्रेड नाइनटी नाइन रुपीज़ जो है पे कर देना है। अपना नाम, अपना जीमेल अकाउंट, अपना व्हाट्सअप नंबर और जो शॉर्ट स्क्रीन आप जो पेमेंट किया उसका शॉर्ट स्क्रीन आपको अपलोड कर देना है। 24 घंटे के अंदर आपके जीमेल अकाउंट पर जो है नोट्स अवेलेबल करवा दिया जाएगा। विशेष जानकारी के लिए दोस्तों इस नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं। मैं आपको इतना ही कहूंगा, ये नोट्स आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से काफी इंपॉर्टेंट हो, होने जा रहा है। यह नोट्स कुल जो है 979 पेज का है। तो चलिए दोस्तों बिना समय बर्बाद किए अब हम लोग चलते हैं पेज नंबर 102 की तरफ। और जैसा कि दोस्तों आप लोग देख सकते हैं हम लोग आ गए हैं इंट्रोडक्शन टू IP address वाले सेक्शन पर। तो दोस्तों इंट्रोडक्शन टू IP address ये क्या होता है? IP address एक नंबर है। IP address क्या है? एक नंबर है, ठीक है, याद रखिएगा IP address एक नंबर है जो Internet पर किसी कंप्यूटर या किसी डिवाइस की पहचान करता है। कोई भी कंप्यूटर हो, कोई भी डिवाइस हो, उसकी क्या करता है? पहचान करता है। यह एक एड्रेस के समान है। जैसे आपके घर का एड्रेस हमारे घर का एड्रेस होता है, ठीक उसी तरह उसी तरह से किसी कंप्यूटर या किसी डिवाइस को, डिवाइस का एक तरह से मान लीजिए कि यह एक एड्रेस है, IP address, ठीक है, जो यह बताता है कि इंफॉर्मेशन कहाँ रिसीव, कहाँ से रिसीव हो रही है और इसे कहाँ पर सेंड करना चाहिए, कहाँ इसे सेंड करना चाहिए। IP address जो है विशेष यानी कि स्पेसिफिक रूप से internet protocol द्वारा सेंड डेटा के सोर्स और डेस्टिनेशन यानी गंतव्य की पहचान करते हैं, ठीक है। IP address का बेस जो होता है, बेस वर्जन अर्पानेट द्वारा उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में विकसित किया गया था। अब आपसे एग्जाम में प्रश्न पूछा जा सकता है कि IP address का बेस जो है अर्पानेट के द्वारा किस ईस्वी में विकसित किया गया? तो उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में जो है इसका विकसित किया गया था, ठीक है। किसके द्वारा? तो अर्पानेट के द्वारा किया गया था। उसके बाद दोस्तों हम लोग आगे बढ़ेंगे तो देख सकते हैं टाइप ऑफ IP address, ठीक है, IP address के प्रकार, ठीक है। वर्तमान में Internet की दुनिया में दो तरह का जो है IP address का इस्तेमाल किया जाता है। अब आपसे एग्जाम में प्रश्न में पूछा जाएगा कि IP address कितने प्रकार के होते हैं, एक प्रकार के, दो प्रकार के, तीन प्रकार के, चार प्रकार के। तो याद रखना है आपको कि दो प्रकार का IP address होता है। कौन कौन सा? तो एक IPV4 और दूसरा IPV6 होता है, ठीक है। अब बात करते हैं हम लोग IPV4 वर्जन क्या है। IPV4 सबसे व्यापक क्या है, सबसे व्यापक रूप से यूज किया जाने वाला Internet protocol है। IPV4 क्या है? तो एक Internet protocol है। IPV6 क्या है? तो एक Internet protocol है। अब आपके एग्जाम में पूछा जाएगा, ठीक है, कि IPV4 निम्न में से क्या है, एक Internet protocol है, ठीक है। उसके अलावा आपको दे देगा एक डिवाइस है, एक किसी कंपनी का नाम है, तो अलग अलग आपको ऑप्शन देखने को मिल सकता है। याद रखना है कि IPV4 जो है एक Internet protocol है। IPV4 एड्रेस को एक स्ट्रिंग के रूप में लिखा जाता है जिसमें चार भाग होते हैं। याद रखिए, यहां से अगर आप समझना शुरू कर देंगे तो फिर आपको जो है IP address का क्लास समझने में दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। इसमें कितने भाग होते हैं? चार भाग होते हैं, याद रखिएगा। और सारे भाग को पॉइंट से अलग करते हैं, ठीक है। जैसे मान लेते हैं one point, two point, three point, ठीक है, फोर, इस तरह से। तो इसमें चार भाग होते हैं जिसकी रेंज जो होती है जीरो से 255 तक होती है। ये भी आप समझ लीजिए, जीरो से 255 तक होती है, ठीक है, 255 तक होती है। अब इसमें आपको ये समझना है, अगर मान लेते हैं जीरो से लेके अगर 10 तक हुआ, मान लिए ये क्या कहला जाएगा कि क्लास ए का है। उसी तरह भी आगे बताएंगे, ये भी एग्जाम्पल भी बता रहे हैं। ग्यारह से अगर 20 तक हुआ तो ये क्या माना जाएगा, क्लास बी का है। यही कंफ्यूजन आपको दूर हो जाएगा यहीं पे। तो याद रखना है कि ये जो होता है ना वो जीरो से लेकर के कहां तक होता है, 255 तक होता है, जिसमें चार भाग होते हैं, ठीक है। IPV4 के बारे में बात करते हैं, ठीक है, जिसमें प्रत्येक संख्या को दशमलव से अलग किया जाता है। किससे अलग किया जाता है? दशमलव से। यहाँ पे बेसिक चीज समझिएगा कि IPV4 वर्जन में जो है कुल चार भाग होते हैं, जिसकी रेंज जीरो से लेकर 255 तक होती है, जिसमें प्रत्येक संख्या को दशमलव से अलग किया जाता है। IPV4 जो है 32 बिट एड्रेस का प्रयोग होता है। किसका होता है? 32 बिट का होता है, और जिसमें प्रत्येक भाग आठ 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 बिट का होता है। चार भाग होता है तो आठ चौके बत्तीस, ठीक है ना, ये याद रखना है आपको, आठ आठ भाग का होता है और चार भाग में होता है इसलिए, और एक भाग जो होता है आठ बिट का होता है, तो टोटल चार भाग कितने बिट का होगा, बत्तीस बिट का होगा, याद रखना है आपको, ठीक है ना। अगर आपसे एग्जाम में इस तरह का प्रश्न घुमा के पूछा जा सकता है, ठीक है, कि IPV4 में कुल कितने भाग होते हैं, तो चार भाग होते हैं, ठीक है। या एग्जाम में पूछा जाएगा कि IPV4 में कुल चार भाग होते हैं, ठीक है, एक भाग प्रत्येक भाग कितने बीट का होता है, प्रत्येक भाग अगर पूछ देगा यानी कि हर एक एक भाग के बारे में पूछ रहा है तो आठ आठ बीट का होता है एक भाग, ठीक है ना। और पूरा सबके बारे में पूछा जाएगा तो बत्तीस। IPV ऐसा पूछा जाएगा प्रश्न कि IPV4 कुल कितने बीट का होता है? तो याद रखिएगा IPV4 कुल 32 बीट का होता है, लेकिन वहीं पूछा जाएगा कि IPV4 कुल चार भाग में से प्रत्येक भाग कितने बीट का होता है, तो ये आठ बीट का होता है, ठीक है। इस तरह से क्वेश्चन आपको अलग अलग तरह से घुमा घुमा के भी प्रश्न पूछा जा सकता है। IPV4 में लगभग 4.3 बिलियन IP address है, ठीक है। IPV4 में कितने बिलियन है, तो 4.3 बिलियन IP address है। इन एड्रेस में से कुछ एड्रेस प्राइवेट नेटवर्क और मल्टीकास्टिंग, ठीक है, क्या करता है, मल्टीकास्टिंग एड्रेस की कैटेगरी के अंडर क्या करता है, अंडर जो है यूनिक यूज के लिए, याद रखिएगा अंडर यूनिक यूज के लिए रिसीव रिजर्व रखे गए हैं। क्या किए रखे गए हैं, रिजर्व रखे गए हैं, ठीक है। यह एक जो है जनरल IPV4 address है। एग्जाम्पल में आप देख सकते हैं ये यहाँ पे है और ये देख सकते हैं इसका रेंज जीरो से लेके 255 के बीच का है। कुल चार भाग में है, एक भाग में फिर दूसरा भाग पॉइंट के बाद, फिर तीसरा भाग, फिर चौथा भाग। आप कुल चार भाग में अगर ये पूरा भाग माना जाएगा तो कितने बीट का होगा, बत्तीस बीट का होगा। वहीं दोस्तों एक भाग आठ बीट का होता है, ठीक है। तो आप ये देख लीजिए कि IPV4 की पहचान हम लोग कैसे करेंगे, तो जीरो से लेकर 255 के बीच का अगर होगा तो ये IPV4 माना जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे देख सकते हैं एक सौ बहत्तर है जो आपका जीरो और 255 के बीच का है। उसके बाद दोस्तों हम लोग आगे बढ़ेंगे तो देख सकते हैं IPV4 address classes के बारे में, ठीक है। कौन सा ए भाग, दो, बी भाग, सी भाग, डी और ई क्लास, ठीक है। तो याद रखिएगा ए नंबर क्लास जो होता है इसका आप लोग शॉर्ट स्क्रीन भी ले सकते हैं। मैं बार बार बोलता हूं कि आप लोग शॉर्ट स्क्रीन कहां तक लीजिएगा, कब तक लीजिएगा, इससे अच्छा बेहतर है कि आप नोट्स भी परचेस कर सकते हैं। लेकिन कोई बात नहीं, अगर आप परचेस नहीं किए हैं तो आप यहां से आप शॉर्ट स्क्रीन ले लीजिएगा कि क्लास ए जो होता है तो याद रखिएगा one point zero point zero point zero से लेकर देख सकते हैं टू एक सौ सत्ताईस point two five five point two five five point two five five. आप देख सकते हैं ये लास्ट में जो है ना टू दो सौ पचपन पॉइंट दो सौ पचपन पॉइंट दो सौ पचपन, दो सौ पचपन पॉइंट दो सौ पचपन पॉइंट दो सौ पचपन, यहाँ भी दो सौ पचपन, यहाँ भी दो सौ पचपन, ये सब पीछे देख सकते हैं दो सौ पचपन ही है, ठीक है ना। बदल क्या रहा आगे का एक सौ सत्ताईस, एक सौ इक्यानवे, दो सौ तेईस, दो सौ उनचालीस, बदल ये रहा है। और यहाँ देख सकते हैं आप यहाँ दो सौ पच्चीस, दो सौ पचपन। अब बाकी दोस्तों ये लास्ट में दो सौ पचपन तो सब में है ही, ठीक है। तो यहीं से आपको एड्रेस का पता करना है। अब यहाँ पे देख सकते हैं एक सौ सत्ताईस पॉइंट सोलह है, एक सौ सत्ताईस, एक सौ सत्ताईस कहाँ आ रहा है, यहाँ से एक सौ अट्ठाईस हो गया, तो ये कौन सा है, तो क्लास ए का IP address है, क्लास ए का IP address है, इससे हम लोग पहचाने। उसी तरह दोस्तों यहाँ देख सकते हैं क्लास ए का क्या हुआ, 0.0.0 से लेकर 127 तक का अगर मामला रहा, याद रखिएगा 0 1 से लेकर 127 तक का अगर है तो वो क्लास ए का माना जाएगा। वहीं 128 से लेकर एक सौ इक्यानवे तक का अगर रहा तो क्लास बी का माना जाएगा। वहीं एक सौ बिरानवे से लेकर अगर 223 तक का रहा तो ये क्लास सी माना जाएगा, ठीक है, 223 तक रहा तो। और 224 से लेकर अगर दो सौ उनचालीस तक रहा तो ये क्लास डी माना जाएगा। और 240 से लेकर 255 तक, ठीक है, ये रिजर्व फॉर फ्यूचर यूज के लिए रखा गया है, ठीक है। ये 255 तक अगर आप जाते हैं तो क्लास ई तक का जो IP address रहा, ये काफी एग्जाम के दृष्टिकोण से इंपॉर्टेंट है। आपके एग्जाम में इस तरह का प्रश्न पूछा जाता है, 2019 में भी पूछा गया था और उम्मीद है कि आपके एग्जाम में आगे भी 2024 के एग्जाम में ये पूछा जाएगा, ठीक है। ये काफी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। इसका आप शॉर्ट स्क्रीन ले लीजिए, ठीक है। 255 जो है सब जगह रहेगा। 100 याद रखना है, 1 से 127, 128 से एक सौ इक्यानवे, एक सौ बिरानवे से 223, 224 से दो सौ उनचालीस, 240 से 255 और ये ए बी सी डी का कैटेगरी बटा हुआ है। उम्मीद करेंगे दोस्तों कि ये एड्रेस रेंज के बारे में आप अच्छे से समझ गए होंगे और IP address class से रिलेटेड अगर कोई प्रश्न पूछा जाता है एग्जाम में तो वो आप लोग बिल्कुल भी नहीं मिस करेंगे, 100% सही आंसर दे पाएंगे। दोस्तों अब आगे हम लोग बढ़ेंगे तो यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं IPV6 के बारे में। IPV6 क्या होता है? तो IPV6 internet protocol का लेटेस्ट वर्जन है। क्या है? एक लेटेस्ट वर्जन है। IPV6 को internet इंजीनियरिंग टास्क फोर्स यानी कि IETF द्वारा विकसित किया गया था। अब आपसे एग्जाम में प्रश्न पूछा जाएगा कि IPV6 को किसके द्वारा विकसित किया, किया गया था? तो IETF के द्वारा विकसित किया गया था, internet इंजीनियरिंग टास्क फोर्स के द्वारा विकसित किया गया था। ये आपके एग्जाम में प्रश्न पूछा जा सकता है। IPV6 को IPV4 की जगह यूज किया जाता है। IPV6 128 bit, bit address का उपयोग करता है। वहीं दोस्तों IPV4 कितने का था? तो 32 का था और प्रत्येक बीट आठ, प्रत्येक जो है, जो था भाग वो 8 बीट का था, वो 32 का था टोटल। और यहाँ IPV6 जो है 128 बीट का है। याद रखना, आपसे एग्जाम में प्रश्न पूछा जाएगा कि एक, IPV4 कितने बीट का होता है, तो 32 का, IPV6 तो 128 बीट एड्रेस का उपयोग होता है। IPV6 address को 4 जो है हेक्साडेसिमल डिजिट के 8 ग्रुप द्वारा, याद रखिएगा कितने ग्रुप के द्वारा, तो 8 ग्रुप के द्वारा क्या करता है, रिप्रेजेंट किया जाता है। यहाँ पे आपको बिल्कुल भूलना नहीं है क्या किया जाता है, 8 ग्रुप के द्वारा। और याद रखिएगा ये एक सौ कुल जो है 128 बीट का होता है, ठीक है। IPV4 जो 4 को जो है 4 हेक्सा हेक्साडेसिमल के डिसमिल के आठ ग्रुप में जो है रिप्रेजेंट किया जाता है, ठीक है। जिन समूह को क्या कहते हैं, याद रखिएगा, जिन समूह को हम लोग ये जो समूह कहलाता है, जैसे वहां पे भाग हम लोग बोल रहे थे, ठीक है, यहाँ पे हम लोग समूह बोल रहे हैं, ये समूह जो है क्या कहलाता है, कोलन्स के द्वारा जो है सपोर्ट किया जाता है। किसके द्वारा क्या जाता है, कोलन्स के द्वारा सपोर्ट किया जाता है, जैसे मैं आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये काफी इंपॉर्टेंट था जिसको आप लोगों को ध्यान में रखना है। अब हम लोग दोस्तों आगे बढ़ेंगे तो देख सकते हैं I I S P and role of I S P, ठीक है, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, ये आईएसपी का फुल फॉर्म है, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, जिसके बारे में दोस्तों हम लोग कल के सेशन में चर्चा करेंगे। दोस्तों उम्मीद करेंगे कि आज का वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आई हो तो ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि उनका इंपॉर्टेंट सब क्लास ना छूटे, वो भी दोस्तों फ्री में जो क्लास हो रही है। मिलते हैं फिर से आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर। जय हिंद, वंदे मातरम।